Student, hello friends, how are you? I hope you are fine. Uh, today हम डिस्कस ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम्स। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि हमारे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के अंदर कौन कौन से ड्रग्स आते हैं, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम्स में हमारे कितने टाइप्स के ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम हैं और जितने भी टाइप्स के हमारे ड्रग्स आते हैं उनकी क्या ड्रग्स प्रोफाइल है, उसका मतलब क्या है, उसके drugs profile means physical properties क्या है, केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है, उसके यूजेस क्या है, उसकी फार्मास्यूटिकल फार्मूलेशंस क्या है और उनके ब्रांड नेम हमारे मार्केट में किस टाइप्स के अवेलेबल हैं, हम सारे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो हम लोग आज देखने वाले हैं पहले autonomic nervous system. Autonomic nervous systems का मतलब क्या है? Autonomic nervous systems is a involuntary in nature and the active of the systems are maintain automatically. जो हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम्स में जो एक्टिविटीज होती है उसे ऑटोमेटिक मेंटेनेंस करते हैं autonomic nervous system. Autonomic nervous systems again divided into two types. One is the sympathetic nervous system, another one is the parasympathetic nervous system and third one is the enteric nervous systems. But हम लोग मेनली सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक के बारे में अभी हम लोग देखते हैं। तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम्स हमारे प्रेजेंट्स रहते हैं, ओरिजिनेटेड रहते हैं thoracic cavity, lumbar and spinal cord के बीच में। लेकिन पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम्स ओरिजिनेटेड होते हैं कार्नियल नर्व। कार्नियल नर्व में कौन कौन से nerves? Nerve three, seven, nine and ten. Sacral nerves like S two three, S two three four and spinal cord. इन सभी नर्व्स के बीच में पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम्स ओरिजिनेटेड होते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं कि जो हमारे drugs acting on autonomic nervous system means कि हमारे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम्स में ड्रग्स किस तरीके से वर्क करते हैं। तो जो भी हम अगर ड्रग्स इंजेक्ट करते हैं, एंटर इंटेक करते हैं, तो वो क्या हमारे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम से रिलेटेड ड्रग्स लेंगे। तो जो हमारे ड्रग्स लेंगे तो वो क्या करेगा, दो टाइप्स के एक्शन दिखाता है, आइदर स्टिमुलेटेड और द ब्लॉकेड। तो स्टिमुलेशन मीन्स क्या हुआ कि हमारे जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसके अगेंस्ट में उसके रेट ऑफ रिएक्शंस को इंक्रीज करवाना और ब्लॉकेड मतलब कि जो हम रिसेप्टर्स को ब्लॉक करने के लिए, जो रिसेप्टर्स के अगेंस्ट में काम करने के लिए हम लोग ले रहे हैं ड्रग्स, उसे बोलते हैं ब्लॉकिंग। तो हम, हम लोग ऐसा कोई ड्रग्स लेंगे जिसमें कि बहुत ज़्यादा मतलब रिसेप्टर से हमारे बॉडी में डिजीज सेक्रेशंस हो रहे हैं, डिजीज एक्सक्रेटेड हो रहे हैं, तो उस डिजीज को डोमिनेट करने के लिए हम लोग ऐसे ड्रग्स लेते हैं। तो वो ड्रग्स जाके डायरेक्ट उसी रिसेप्टर में बाइंड होगी, ठीक है। तो हम लोग हमारी जो ड्रग्स है, um, autonomic nervous systems mainly two types of drugs are involving. One is the cholinergic drugs, another one is the adrenergic drugs. Cholinergic drugs में क्या होता है, cholinergic ड्रग्स में क्या होते हैं, जो हमारे कोलिनोमाइमेटिक, cholinergic ड्रग्स को हम लोग अदर नेम में कोलिनोमाइमेटिक और कोलिनो एगोनिस्ट भी बोलते हैं। Cholinomimetic means cholino word and mimetic word. Mimetic means mimic करना, उसके जैसे, अ, मिमिक्री करना, ठीक है। और cholinergic, cholino means cholinergic system, तो कोलिनर्जिक सिस्टम में उसी के जैसा काम करना वो हुआ कोलिनोमाइमेटिक ड्रग्स, एगोनिस्ट ड्रग्स। और यदि उसके अगेंस्ट में काम करना, उसके खिलाफ काम करना, उसे बोलते हैं कोलिनो एंटागोनिस्ट ड्रग्स, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं कि हमारे कोलिनर्जिक सिस्टम्स में, ए, जो कोलिनर्जिक सिस्टम्स में हमारे जो रिसेप्टर्स के थ्रू एक्शंस करते हैं ड्रग्स, तो ये क्या करते हैं, सेक्रेटेड करते हैं कोलिनर्जिक सिस्टम में मेनली एसिटिल कोलिन को। एसिटिल कोलिन हमारे बॉडी में जब सिक्रेशंस होता है तो मतलब नॉर्मल वे में सिक्रेशंस होने से तो हमारे बॉडी ठीक से वर्क कर रही है। अगर एबनॉर्मली एसिटिल कोलिन का सिक्रेशंस होगा तो हम उसे, अ, ब्लॉक करने के लिए भी ड्रग्स यूज कर सकते हैं। उसी तरीके से हमारे कोलिनर, हमारे क्या होती है प्री, हमारी जो सिनेप्टिक नर्व है, सिनेप्टिक नर्व में एसिटिल कोलिन की सिक्रेशंस होती है, न्यूरोनल जंक्शंस है वहाँ पे हमारे प्री और पोस्ट सिनेप्स नर्व है, तो बोथ साइडेड एसिटिल कोलिन सिक्रेशंस होती है cholinergic ड्रग्स में, कोलिनर्जिक सिस्टम्स में, ठीक है। तो हम एसिटिल कोलिन हमारी ए, सिंथेसिस क्या है, यदि हम लोग देखते हैं कि हमारी स-, ए, C N S central nervous systems में एसिटिल कोलिन की सिंथेसिस कैसे होती है, तो हम लोग देखते हैं कि acetyl coenzymes plus choline are mix to given the acetylcholine, ठीक है, एसिटाइल कोलिन। तो, अ, जो एसिटाइल कोलिन है ये हमारे, एम, कार्नियल।
कैरियर मॉड्यूलेटेड मतलब दे के हमारे via carrier modulated cholinergic nerves में पहुंचता है और वहाँ से फिर हमारे एक्शन दिखाते हैं। हम लोग एज ए फार्माकोलॉजिकली आज नहीं देख रहे हैं, एज ए pharmaceutical chemistry के हिसाब से हम लोग देखते हैं, मेडिसिनल केमिस्ट्री के हिसाब से देखते हैं। जो cholinergic ड्रग्स, cholinergic ड्रग्स का मतलब क्या हुआ कि जो ड्रग्स हमारे कोलिनर्जिक सिस्टम्स में वर्क करेंगे उसे बोलते हैं cholinergic ड्रग्स। तो cholinergic drugs are again divided into two types, one is the direct acting drugs, another one is the indirect acting drugs और अल्कालॉइडल ड्रग्स और ईस्टर ड्रग्स, ठीक है। तो जो डायरेक्ट एक्टिंग ड्रग्स है वो हुए हमारे acetylcholine, pilocarpine, bethanechol, methacholine, carbachol. And indirect acting drugs like neostigmine, physostigmine, pralidoxime, pyridoxines. तो ये जो इनडायरेक्ट एक्टिंग ड्रग्स है ये क्या करेंगे, हमारे एसिटिल कोलिन को इनिबिशंस करेंगे या कोलिनर्जिक सिस्टम्स को इनहिबिट करेंगे और एक्शन दिखाएंगे, ठीक है। और एज पर केमिकल बेसिस ये डिवाइडेड इन टू टाइप्स के, one is the alkaloidal drugs, another one is the ester drugs. Ester drugs में आते हैं हमारे acetylcholine, bethanechol, methacholine, carbachol and alkaloidal drugs like pilocarpine, physostigmine. This types of drugs are coming from the alkaloidal drugs, ठीक है। और आज हम लोग डिस्कस करते हैं drugs profile for the neostigmine drugs. तो नियोस्टिग्माइन ड्रग्स के ड्रग्स प्रोफाइल क्या हैं, तो नियोस्टिग्माइन पहले देखते हैं हमने नियोस्टिग्माइन ड्रग्स ही क्या है। तो neostigmine is a quaternary ammonium anticholinergic esterase drugs. Neostigmine is a quaternary ammonium anticholinesterase drugs means कि this one is the ester type drugs, ठीक है, जो कि हमारे क्वाटरनरी एमोनियम कंपाउंड के साथ बाइंड होके रहेंगे। मतलब ये एक जो सब्स्टिट्यूएंट है वो एक क्वाटरनरी एमोनियम का सब्स्टिट्यूएंट होगा। तो इसका मॉलिकुलर फार्मूला क्या है, C twelve H nineteen B R N two O two, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर किस तरीके का होगा, एक बेंजीन रिंग हो गई, बेंजीन रिंग में one is the quaternary ammonium, quaternary ammonium में क्या होंगे, थ्री मिथाइल ग्रुप होंगे, ठीक है, थ्री मिथाइल ग्रुप होंगे। और उसके साथ one is the substituent for the carbamoyl ammonium compound, carbamoyl ammonium oxime compound, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ले लेंगे nitrogen, ammonia means nitrogen and two methyl group, di methyl group, ठीक है। तो अब हम लोग इसका नेमिंग कैसे करेंगे, तो इसके नेमिंग करने के लिए हमें चाहिए ये पहले हम लोग देखते हैं कि इसके नंबरिंग हम लोग किस साइड से कर सकते हैं। तो possibility of the number is quaternary ammonium one two three four five and six. तो हम लोग this direction should number given. Next हम लोग देखते हैं कि हमारी जो नोमेनक्लेचर है, I P S C nomenclature, हम लोग उसको किस तरीके से लिखेंगे। तो हमारी ये थ्री पोजीशंस में जो सब्स्टिट्यूएंट है पहले उसकी नेमिंग लिखेंगे। तो थ्री डाई मिथाइल कार्बामोइल ऑक्सीम, उसके बाद क्वाटरनरी एमोनियम का एन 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 ट्राई मिथाइल, क्योंकि यहाँ पे एन पोजीशन पे थ्री मिथाइल है तो हम लोग यहाँ पे एन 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 ट्राई मिथाइल, और this structure will be the ammonia structure, sorry aniline structure. तो हम लोग इसको लिखेंगे एनिलिन, यहाँ पे क्वाटरनरी एमोनियम है तो यहाँ प्लस है मतलब एनिलियम, ठीक है। तो ये इसके I P S C naming हुई। अब हम लोग देखते हैं कि हमारी जो ड्रग्स है उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है, उसकी देखने में उसकी कलर क्या है, ऑर्डर क्या है, टेस्ट क्या है, उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो neostigmine drugs are always colourless और white crystalline powder, then its odour is the odourless, taste is the bitter and soluble in freely water. Water से ये फ्रीली मोर सॉल्युबल हैं। इसके केमिकल प्रॉपर्टीज क्या हैं, तो it react with the esteric sites, ये हमारे जो ड्रग्स के एस्टर साइड है वहाँ पे रिएक्ट होते हैं of the acetylcholinesterase and it is converted into the inactive dimethyl carbamoyl derivative enzymes, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि हमारी जो ड्रग्स है उसकी स्टेबिलिटी कंडीशन क्या है। तो it is affected by the light and atmospheric oxygen. ये ड्रग्स हमारे यदि कोई एक लाइट एरिया में रख देते हो, सनलाइट के एरिया में, लाइट क्रशिंग एरिया में, तो वहाँ पे ये ड्रग्स अफेक्टेड होगा और एटमॉस्फेरिक एयर पर पास करते होंगे इस तरीके के एरिया में, ऑक्सीजन, अ, कमिंग आउट होते होंगे उस टाइप के एरिया में यदि हम लोग इसको रखते हैं तो ये अफेक्टेड होंगे ये ड्रग्स। इसके स्टोरेज कंडीशन क्या है, तो these drugs are store in a tightly close light resistance container. जो भी कंटेनर है वो एक टाइट क्लोज कंटेनर होना चाहिए और लाइट रेजिस्टेंस कंटेनर कि हमारे जैसा भी कंटेनर है उसके अंदर लाइट क्रॉस नहीं हो हो नहीं पाता होगा, उस टाइप के कंटेनर के अंदर हमें ये ड्रग्स को स्टोर करके रखना है। जैसे कि हमारे ग्लास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के like that amber, plastic and another types के, तो जो हमारे अंबर ग्लास हैं वो मेनली लाइट रेजिस्टेंस है, तो हम लोग इसी टाइप्स के कोई कंटेनर में these drugs को स्टोर करके रखेंगे। इसके यूजेस क्या हैं? तो these drugs are used for the myasthenia gravis causing the abnormal weakness of certain muscles. Myasthenia gravis disease में ये ड्रग्स का यूज होता है। माइस्थेनिया ग्राविस का मतलब क्या हुआ, जितने भी हमारे यदि मसल वीकनेस है, कोई भी एबनॉर्मल कंडीशंस में मसल्स की ये वीकनेस हो रही है, मसल्स डेवलप्ड हो रही है, तो उस डिजीज़ में ये ड्रग्स का यूज होता है। Next is the post operative urinary retentions. तो यदि हमारे यूरिनरी ब्लैडर्स कंट्रैक्ट हो जाएँगे तो वो वहाँ पे क्या होगा, हमारे यूरिनरी के रिटेंशंस होगी, तो this case में भी हम लोग these drugs use करेंगे neostigmine. It used for the reverse effect of the muscles resist relaxant such as the gallamine and tubocurarine. ठीक है, तो ये जो मसल्स रिलैक्सेंट हैं, हमारे मसल्स यदि रिलैक्स्ड हो जाएँगे, मसल्स यदि डायलेट हो जाएँगे तो हमें गालामिन और ट्यूबरकुलाइन टाइप्स के डिजीज़ डेवलप्ड होगा, तो उस टाइप्स के केस में भी हमारे ये ड्रग्स की यूजेस होती हैं। अब हम लोग देखते हैं कि जो ये नियोस्टिग्माइन ड्रग्स है ये हमारे मार्केट में किस टाइप्स की फॉर्मुलेशंस बनाती हैं। तो नियोस्टिग्माइन ड्रग्स के फॉर्मुलेशंस मार्केट में अवेलेबल है in tablet form and injections form. ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि हमारी जो नियोस्टिग्माइन ड्रग्स है उसकी ब्रांड नेम क्या है। तो mainly brand names are use in the neostigmine is pyridostigmine. ठीक है, प्रोस्टिग्माइन। नेक्स्ट ड्रग्स हम लोग देखते हैं फाइसोस्टिग्माइन। तो हमारे नियोस्टिग्माइन के बारे में हम लोग डिटेल देख लिए हैं, इसकी जो भी सिंथेसिस प्रोसेस है और हमारे एडवर्स रिएक्शंस है, ये सभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे देखेंगे। आज हम लोग सिर्फ ड्रग्स की प्रोफाइल पढ़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारी physostigmine drugs. Physostigmine drugs is a alkaloidal obtained from the seed of Physostigma species. हमारी जो फाइसोस्टिग्माइन ड्रग्स है ये एक अल्कालॉइडल स्पीसीज ड्रग्स है और ये ऑब्टेन्ड होती है हमारे फाइसोस्टिग्माइन स्पीसीज से। ठीक है, these drugs are These drugs having the chemical structure is the this one is the, इसको हम लोग किस तरीके से ड्रॉ करेंगे, one is the benzene ring, another one is the pentane ring, another one is the pentane ring. तो यहाँ पे एक इंडोल रिंग है और दूसरा हमारा पायरोल रिंग है, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे वन इज द मिथाइल और यहाँ हाइड्रोजन, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे ईस्टर ग्रुप्स रहेंगे, C double bond O C N H C H three, ठीक है। तो अब हम लोग इसका नेमिंग कैसे करेंगे, तो हमारी नंबरिंग हमेशा, अ, थ्री सब्स्टिट्यूएंट रिंग में नंबरिंग फर्स्ट एंड लास्ट से होती है। तो यहाँ पे हमारी स-, जो भी मतलब एक सैचुरेटेड नाइट्रोजन है तो नंबरिंग हम लोग यहीं से ही शुरू करेंगे। तो अब हम लोग नंबरिंग कैसे करेंगे, नंबरिंग हमारी शुरुआत होगी this carbon nitrogen one two three four five six seven eight, ठीक है। अब हम लोग लिखेंगे कैसे इसमें नाम, तो पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पे बहुत सैचुरेटेड और नॉन सैचुरेटेड कार्बन है, तो हम लोग पहले सैचुरेटेड कार्बन अलग करते हैं, अनसैचुरेटेड कार्बन अलग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे सैचुरेटेड कार्बन कितने हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है, और, अ, this one is the five, ठीक है। तो this one is the five saturated carbon. तो यहाँ पे हम लोग अभी नेमिंग करेंगे one two three three A eight A hexa hydro sorry pentahydro pentahydro, उसके बाद वन पोजीशंस पे, थ्री ए पोजीशंस पे और एट ए पोजीशंस पे, सॉरी एट पोजीशंस पे मिथाइल ग्रुप है, तो हम लोग उसको लिखेंगे one three A eight tri methyl five carbamoyloxy, मतलब फाइव पोजीशंस में दिस ग्रुप है तो five methyl carbamoyloxy. This ring are called as the pyrrole ring, तो पायरोलो टू थ्री बी इंडोल, ठीक है। अब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को देखते हैं। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज This one is the IUPAC name of the drugs, ठीक है। अब हम लोग इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को देखते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज में क्या होता है कि हमारे ड्रग्स के कलर और टेस्ट क्या है और किससे सॉल्युबिलिटी है मोर अमाउंट में। तो हम लोग देखते हैं कलर जो है हमारी फाइसोस्टिगमाइन की कलरलेस क्रिस्टल है, odour is the odourless crystal and it's soluble in the sparingly soluble in water. ये बहुत लो अमाउंट में वाटर में डिजॉल्व होता है, वाटर में बहुत स्लोली डिजॉल्व होते हैं, उसके, उम, डिजॉल्विंग पावर बहुत कम है वाटर में, ठीक है। It store in a air tight light resistance container, ठीक है। इसके केमिकल प्रॉपर्टीज क्या हैं? It in presence of oxygen, moisture and light it is converted to phenolic compound which oxidize to pink colour complex. तो ये क्या होता है, अगर हम इस ड्रग्स को कोई एयर पासिंग कंटेनर में या मॉइस्चर क्रॉसिंग कंटेनर में या लाइट रेजिस्टेंस कंटेनर में रखते हैं तो ये ड्रग्स डिस्ट्रॉय होके हमारे जो हैं एस्टर से फिनोलिक में कन्वर्सन हो जाते हैं, अल्कालॉइड से फिनोलिक में कन्वर्सन हो जाते हैं। और जो फिनोलिक कंपाउंड है अगर हम लोग उसको ऑक्सीडाइज करते हैं तो हमें उसमें से पिंक कलर की कम्प्लेक्स फॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। यूजेस देखते हैं तो these drugs are use to treatment of the glaucoma, treatment of a poisoning of the acetylcholine drugs, tricyclic antidepressant drugs में यूज होती हैं। It use as a some psychiatric neurogenic disorder like Alzheimer disease and miotic disease. Miotic disease means miosis, miosis means वो हमारे जो आई पीपल है उसका कंस्ट्रिक्ट हो जाना, कंट्रैक्ट हो जाना, वो तो यदि हमारे आई पीपल कंट्रैक्ट होते हैं तो हम लोग उसको मायोसिस बोलते हैं। तो दैट टाइप्स ऑफ डिजीज में भी फाइसोस्टिगमाइन के यूजेस होती हैं। इसके फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस क्या है, तो फाइसोस्टिगमाइन हमारी मार्केट में आई ड्रॉप्स के डोजेज फॉर्म में और इंजेक्शन फॉर्म में अवेलेबल है और इसके कम्बिनेशन फॉर्म भी अवेलेबल है फाइसोस्टिगमाइन एंड पिलोकार्पिन के साथ, जो कि आई ड्रॉप्स, आई की ड्रॉप्स में यूज होती है। नेक्स्ट है हमारे ब्रांड नेम, तो फाइसोस्टिगमाइन का brand name is the Eserine with pilocarpine and Salagen, और other brand name is the iso, Isopto Carpine, ठीक है। तो ये सभी हमारे फाइसोस्टिगमाइन के ब्रांड नेम हैं। तो आज हम लोग क्या-क्या देखें एक बार समराइज कर लेते हैं कि हमारे autonomic nervous system two types के हैं, sympathetic and parasympathetic. That's are originated from the sympathetic is the Originated is the spinal cord and cranial nerve, and uh, parasympathetic nerves are originated from the sacral nerves and spinal cord. ठीक है, अब देखते हैं कि हमारी जो सिंपैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम में मेनली दो टाइप्स के ड्रग्स इन्वॉल्व होते हैं। One is the cholinergic drugs, another one is the adrenergic drug. Cholinergic drugs को हम लोग कोलिनोमाइमेटिक और कोलोनी कोलिनो एगोनिस्ट भी बोलते हैं, जिस जो कि कोलिनर्जिक के जैसा काम करता है, उसके जैसा वर्क करता है, उसीलिए हम लोग उसको कोलिनोमाइमेटिक बोलते हैं। ठीक है, तो ये इसका मेनली क्लासिफाइड है टू टाइप्स के as per chemical basis. One is the ester type and other one is the alkaloidal type. ठीक से, अब हम लोग देखते हैं कि जो हमारे एस्टर टाइप्स के ड्रग्स हैं और अल्कालॉइडल ड्रग्स हैं उनकी क्या-क्या प्रोफाइल है। तो हमारी जो मेन हम लोग फर्स्ट देखें नियोस्टिगमाइन ड्रग्स, ये एस्टर टाइप ड्रग्स, इसमें हमारी जो उसका नॉमेनक्लेचर देखें कि हम लोग आईपीएसी नेमिंग कैसे करेंगे ड्रग्स का, और उसके फिजिकल केमिकल फॉर्मुलेशन, ये सभी को हम लोग देखें कि मार्केट में इसकी किस तरीके से ड्रग्स प्रोफाइल है। नेक्स्ट हम लोग फाइसोस्टिगमाइन को देखें, फाइसोस्टिगमाइन का भी हम यही सभी चीज़ देखें, उसके यूजेस क्या है, हम लोग कौन से डिजीज में ये ड्रग्स को यूज कर सकते हैं। Thank you for watching. अगर अच्छा लगा है तो please like share and comment करिए। हम्म, जो और अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए, ताकि मैं आपके लिए और नए नए वीडियो ला सकूं। आपकी हर एक like, comment and share and subscribe, ये सभी मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायरेशन करती है नई वीडियो लाने के लिए। तो प्लीज़ अपने अगर अच्छे लग रहे हैं तो अपने दोस्तों को इसे शेयर करो और लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Thank you.